प्यारे बच्चों गुड मॉर्निंग। आज से हम स्टार्ट करेंगे फिजिक्स, 12th physics, ठीक है। तो पहले आज हम बेसिक देख लेते हैं कि हमको क्या-क्या पढ़ना क्या है, क्या-क्या चैप्टर पढ़ना है। तो जैसे कि पहला है कि स्थिर विद्युत, स्थिर विद्युत, स्थिर विद्युत। तो स्थिर विद्युत में दो चैप्टर है, क्या-क्या है? एक है वैद्युत आवेश और क्षेत्र, ये पढ़ना है हमें। और दूसरा है इसी में स्थिर वैद्युत, स्थिर वैद्युत विभव और धारिता, ये ठीक है। तो ये पहला इकाई है ना, ये पहला इकाई है। पहला इकाई के अंतर्गत दो चैप्टर है जिसमें हमको क्या पढ़ना है, वैद्युत आवेश और क्षेत्र, और दूसरा स्थिर वैद्युत विभव और धारिता, ठीक है। उसके बाद दूसरा इकाई है, दूसरा इकाई में हमको क्या पढ़ना है, इस दूसरा इकाई है विद्युत धारा, विद्युत धारा। तो विद्युत धारा दूसरा इकाई में केवल एक ही चैप्टर है, ठीक है, जिसमें एक चैप्टर है, क्या है, विद्युत धारा ही है। चैप्टर भी सेम है और पाठ इकाई का नाम और जो चैप्टर का नाम है दोनों क्या है, सेम है, विद्युत धारा ये। अब उसके बाद तीसरा इकाई है, तीसरा इकाई में हम क्या को क्या पढ़ना है, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव एवं चुंबकत्व, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव एवं चुंबकत्व। इसके अंतर्गत है, इसके अंतर्गत पहला चैप्टर पढ़ेंगे हम गतिमान आवेश और चुंबकत्व, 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 ओके। तो इस गतिमान आवेश और चुंबकत्व ये है। उसके बाद है इसी में चुंबकत्व एवं द्रव्य, दूसरा चैप्टर इसमें है चुंबकत्व एवं चुंबकत्व एवं द्रव्य, ये है, ठीक है। तीसरा यूनिट हो गया। और फिर है उसके बाद चौथा यूनिट, चौथा यूनिट है, चौथा यूनिट में क्या पढ़ना है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण, विद्युत चुंबकीय प्रेरण तथा प्रत्यावर्ती धारा, प्रत्यावर्ती धारा, विद्युत चुंबकीय प्रेरण तथा प्रत्यावर्ती धारा है। इसमें भी दो चैप्टर है, एक चैप्टर है विद्युत चुंबकीय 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 प्रेरण। और दूसरा है आपका जो यूनिट का नाम है ये है प्रत्यावर्ती धारा। ठीक है, उसके बाद पांचवा इकाई है। पांचवा इकाई में क्या है? विद्युत चुंबकीय तरंगे। तो विद्युत चुंबकीय तरंगे, तो विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं। ठीक है, और इसका चैप्टर का नाम भी सेम ही है, तो विद्युत चुंबकीय तरंगे, विद्युत चुंबकीय तरंगे। उसके बाद हम पढ़ेंगे फिर अगला है प्रकाशिकी, प्रकाशिकी, प्रकाशिकी। तो प्रकाशिकी मतलब हम प्रकाश के बारे में पढ़ेंगे। तो इसमें है पहला है चैप्टर है, इसके अंतर्गत पहला चैप्टर है प्रकाश का परावर्तन, और दूसरा है समतल पृष्ठ द्वारा, समतल पृष्ठ द्वारा अपवर्तन। उसके बाद है गोली पृष्ठ से अपवर्तन। ये थोड़ा लंबा इकाई है, गोली पृष्ठ से अपवर्तन। ठीक है, प्रिज्म में अपवर्तन, प्रिज्म में अपवर्तन। उसके बाद है प्रकाशिक यंत्र, प्रकाशिक यंत्र। और अगला है तरंग प्रकाशिकी, तरंग प्रकाशिकी। ठीक है, तो इसमें छह चैप-, छह चैप्टर है ना। तो इस यूनिट में छह चैप्टर है, जो प्रकाशिकी है छठवां इकाई है उसमें। उसके बाद है सातवां विकिरण, विकिरण तथा द्रव्य की द्वैत प्रकृति। ठीक है, और चैप्टर का भी नाम क्या है, सेम है। उसके परमाणुक और ना, एवं नाभिक है, परमाणुक एवं नाभिक है। ठीक है, तो अगला है इसके बाद परमाणुक एवं नाभिक, आठवां इकाई है परमाणु एवं नाभिक। तो इस दो चैप्टर में बटा है, एक परमाणु और दूसरा है नाभिक। ठीक है, उसके बाद है एक इल-, अ, नवा। ठीक है, तो इसमें है इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉनिक युक्तियाँ, इलेक्ट्रॉनिक युक्तियाँ। तो इसमें एक चैप्टर है, उसका नाम है कि अर्धचालक इलेक्ट्रॉनिक पदार्थ, युक्तियाँ, ठीक है, तथा सरल परिपथ, तथा सरल परिपथ। और लास्ट है आपका लास्ट यूनिट संचार व्यवस्था, संचार व्यवस्था, ठीक है। और चैप्टर का भी नाम यही है, संचार व्यवस्था, ठीक। तो इस प्रकार 10 यूनिट है। 10 यूनिट में टोटल कितना चैप्टर है, 15 चैप्टर है ना। तो 10 यूनिट है जिसमें 15 चैप्टर है। देखो एक बार फिर से देख लो ये, ठीक है, और इसको नोट डाउन कर लेना, ओके। ये है आपका, देख लो फिर से एक बार, है ना, ये तो टोटल कितना यूनिट है, 10 यूनिट है, जिसमें हमको 15 चैप्टर पढ़ना है। आप सभी पिछले नीचे कक्षाओं में नाइन टेंथ इलेवेंथ में सब पीछे कक्षाओं में इन सभी चैप्टर का जो नाम आपके सामने जो रखा हूँ उसके बारे में आप सभी कुछ कुछ जानते हो और इनका सबका डेफिनेशन आपको मालूम भी होगा। तो आगे हम इस क्लास में ट्वेल्थ में जो पीछे आप पढ़ चुके हो उन्हीं के बारे में डिटेल से विस्तार से पढ़ते जाएंगे, क्योंकि आप जो छोटे कक्षा में पढ़े हो वो क्या रहता है, थोड़ा थोड़ा सबके बारे में जानकारी आपको मिल गया रहता है। अब आगे कक्षा में हम क्या करेंगे, बड़े कक्षा में क्या होता है उसका लेवल बढ़ता जाता है, बस उसका विस्तार से पढ़ते जाते हैं। जो छोटे कक्षा में थोड़ा थोड़ा चीज़ आपको दिया जाता है नॉलेज के लिए, क्योंकि ज़्यादा एक साथ दे दिया जाएगा तो फिर तो है ना एक्सेप्ट करना नहीं आ, संभव नहीं है। इसलिए आ, क्योंकि क्लास बढ़ते जाता है तो आपका जो माइंड है उसके सोचने समझने की क्षमता भी क्या होता जाता है, बढ़ता जाता है। इसलिए धीरे धीरे करके आपको आ, बड़ा आ, पढ़ाने के लिए syllabus तैयार किया जाता है, ओके। तो हम आ, कल से क्या करेंगे, जो वैद्युत आवेश और क्षेत्र है उसके बारे में डिटेल से आ, पढ़ना स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए आप इसको नोट डाउन करके रखिएगा, ओके। और फिर हम लोग कल से स्टार्ट करते हैं। Okay, thank you.